क्या आप भी अपना podcast बनाने की सोच रहे हैं तो एंकर ट्राई कीजिए। ये फ्री है। इसमें कई सारे ऐसे टूल्स हैं जो आपको अपने फ़ोन पर और कंप्यूटर पर रिकॉर्ड और एडिट करने की फैसिलिटी देते हैं। आप अपने podcast को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, जिससे इसे स्पॉटिफाई और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर सुना जा सके। डाउनलोड कीजिए फ्री एंकर ऐप या विजिट कीजिए anchor dot F M. Books that speak में आप सभी का स्वागत है। Aman को अपनी लाल टी-शर्ट बहुत पसंद है। ये बहुत ही मुलायम है। माँ को ये टी-शर्ट बिल्कुल पसंद नहीं, क्योंकि ये बहुत पुरानी हो गई है और इसमें सुराख भी है। वो इसे फेंक देना चाहती है। Aman हमेशा इसे अपने पास रखना चाहता है। अब Aman क्या करेगा, चलिए जानते हैं कहानी सुनकर। कहानी का शीर्षक है मेरी लाल टी shirt. Original story my red T shirt by Pratham Books. कहानी लिखी है Rohini Nilekani, चित्रांकन Megha Vishwanath, हिंदी में अनुवाद Sandhya. कहानी का वाचन Asawari Doshi. मैं Aman हूं और ये मेरी टी-शर्ट है। इसका रंग उजला लाल है। मुझे अपनी लाल टी-शर्ट बहुत पसंद है। मेरी लाल टी-शर्ट बहुत पुरानी है। मुझे ये तब मिली थी जब मैं बहुत छोटा था। ये बहुत बार गंदी हुई, कई बार धोई गई। अब इसमें तीन छेद है या शायद उससे भी ज्यादा। पर मेरी टी-शर्ट बहुत मुलायम है और ये बिल्कुल मेरे नाप की है। ये मेरी माँ है। मैं इनसे बहुत प्यार करता हूँ। वो भी मुझसे बहुत प्यार करती है। वो मुझे चॉकलेट देती है। हम्म, स्कूल के काम में मेरी मदद करती है और अगर मैं उन्हें कंघी करने दूं तो वो मेरे बालों में कंघी भी करती है। माँ को मेरी लाल टी-शर्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं। वो उसे फेंक देना चाहती है। वो कहती है, मैं तुम्हारे लिए एक अच्छा सा और नया टी-शर्ट खरीद दूंगी। मैं चुप हो जाता हूं। मैं इस टी-शर्ट को दोबारा नहीं धुलूंगी, वो तेज आवाज में कहती है। आप मेरी टी-शर्ट नहीं फेंक सकती, मैंने और भी तेज आवाज में कहा। माँ मुझे घूरती है। मैं भी उन्हें गुस्से में देखता हूं। हम एक दूसरे से बात नहीं करते। वो मुझे जलेबियां देती है, मैं लेने से मना कर देता हूं। जानू दीदी मेरे हिस्से की जलेबियां खा जाती है।
शाम हो गई है, मेरे दोस्त क्रिकेट खेल रहे हैं। मेरा खेलने का मन नहीं करता, मैं बस बैठकर देखता हूँ। कई बच्चे पुरानी टी-शर्ट पहने हुए हैं, कुछ में छेद भी है। मौसम सर्द होने लगा है, मैं अब घर जाऊंगा। ये हमारी गली का कुत्ता बोबो है। बेचारा, इसे भी ठंड लग रही होगी। माँ घर पर मेरा इंतजार कर रही है। जब मैं अंदर जाता हूँ तो वो मुझे गले लगा लेती है। मैं इस टी-शर्ट को तीन दिनों तक और पहनूंगा, मैं उनसे कहता हूँ। फिर मैं इसे बोबो को दे दूंगा। ये उसे सर्दियों में गर्म रखेगा। क्या मैं उसे दे दूं माँ? हाँ हाँ, क्यों नहीं, माँ हंसती है। मुझे मेरी लाल टी-शर्ट बहुत पसंद है। मुझे लगता है कि बोबो को भी ये बहुत पसंद है। शायद वो इसे कभी-कभी मेरे साथ साझा करे। कैसी लगी ये प्यारी सी कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।